हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Real Health Care में। आज question answer एपिसोड है। आपने जो भी question पूछे हैं इस वीडियो में मैं उसका सीधा आंसर दूंगा, तो वीडियो को last तक जरूर देखिएगा। अब हर संडे question answer episode चलेगा, तो अगर आपके मन में भी कोई question है तो कमेंट कीजिए। स्टार्ट करें उससे पहले अगर आपने हमारा previous video नहीं देखा है जिसमें मैंने बताया है कि क्या tadalafil tablet testosterone level को लो करता है, तो अगर आप भी इसका आंसर जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके ये वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट question को लेते हैं। इनका सवाल है, लिंग को हार्ड स्ट्रांग करने के लिए और साथ में टाइम बढ़ाने के लिए कौन सा टैबलेट बेस्ट होता है, कितने एमजी का कब लेना है। वैसे तो दोनों ही टैबलेट से लिंग में हार्ड इरेक्शन मिलता है, बट tadalafil tablet best है। इससे लिंग हार्ड एंड स्ट्रांग भी रहता है और साथ में ये आपके टाइम को भी बढ़ाता है। अगर आप अपने टाइम को और भी बढ़ाना चाहते हैं तो आप tadalafil के साथ Dapoxetine tablet ले सकते हैं। tadalafil का 5 mg या 10 mg का डोज ले सकते हैं सेक्स करने के 2 से 3 घंटे पहले। अगर आप इस टैबलेट के uses के बारे में और अच्छे से जानना चाहते हैं तो इस पर ऑलरेडी वीडियो बनी हुई है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके ये वीडियो देख सकते हैं। तो अब लेते हैं सेकंड question को, क्या tadalafil and Dapoxetine tablet को एक साथ एक नाइट पहले लिया जा सकता है? तो इसका जवाब है बिल्कुल लिया जा सकता है। इन दोनों टैबलेट का कॉम्बिनेशन आप सेक्स करने के 2 से 3 घंटे पहले ले सकते हैं या एक नाइट पहले ले सकते हैं। दोनों ही कंडीशन में ये टैबलेट बेस्ट रिजल्ट देती है। पर एक बात का ध्यान रखें कि Dapoxetine tablet आपकी बॉडी में 24 घंटे से लेकर 36 घंटे तक रहती है। अब लेते हैं थर्ड question को, मुझे अस्थमा की प्रॉब्लम है, क्या मैं tadalafil ले सकता हूँ? अगर आपको कोई भी पहले से बीमारी है या किसी बीमारी की मेडिसिन चल रही है तो मैं उन्हें इस टैबलेट को अवॉइड करने के लिए बोलता हूँ, या आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ही ले सकते हैं इस टैबलेट को, जिससे आप इससे होने वाले साइड इफ़ेक्ट से बच सकते हैं और टैबलेट का सही फ़ायदा ले सकते हैं। अब लेते हैं फोर्थ question को। ये question बहुत सारे लोगों का रहता है कि क्या tadalafil या viagra लेके pregnancy plan कर सकते हैं, क्या ये सेफ़ है, क्या कोई साइड इफ़ेक्ट हो सकता है? तो इसका जवाब है, बच्चे हर किसी की ख्वाहिश होते हैं, सब बहुत सारे ड्रीम रखते हैं अपने होने वाले बच्चे को लेकर। आजकल लोग प्लान करके बेबी करते हैं। तो अगर आपको इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की प्रॉब्लम है तो मैं रिकमेंड करता हूं कि आप डॉक्टर के सुपरविज़न में ही प्रेगनेंसी प्लान करें। आपको स्पर्म काउंट क्वालिटी की भी प्रॉब्लम हो सकती है।
तो ऐसे सिचुएशन में डॉक्टर से कंसल्ट करें। वैसे tadalafil या सिल्डेनाफिल लेके pregnancy plan किया जा सकता है, ये बिल्कुल सेफ़ होता है। ये आपके स्पर्म की क्वालिटी, क्वांटिटी एंड मोबिलिटी को बढ़ाता है, जिससे आपका स्पर्म अच्छे से ट्रेवल कर पाता है और अंडे से मिल पाता है। बट फिर भी मेरी एडवाइस यही रहेगी कि आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ही टैबलेट लें और pregnancy plan करें, या आप अपने खुद के डिसीज़न पर ले सकते हैं। अब लेते हैं फिफ्थ question को। tadalafil एंड Dapoxetine लेने के बाद अल्कोहल पी सकते हैं? तो इसका जवाब है आपको अल्कोहल पीना अवॉइड करना चाहिए tadalafil एंड Dapoxetine साथ में लेने के बाद, क्योंकि Dapoxetine tablet सीधा आपके ब्रेन पर हिट करती है और असर दिखाती है, और अल्कोहल भी ब्रेन पर हिट करता है और आपको नशे में लाती है। अगर आप सिर्फ tadalafil लेते हैं तो सिर्फ थोड़ा अमाउंट में अल्कोहल ले सकते हैं, बट tadalafil एंड Dapoxetine लेने के साथ अल्कोहल अवॉइड ही करना चाहिए। वैसे मैं यही रिकमेंड करता हूं कि आप इस तरह के टैबलेट लेने के बाद अल्कोहल को अवॉइड कीजिए, बेस्ट रहेगा। आप टैबलेट का ज़्यादा फ़ायदा उठा पाएंगे और टैबलेट भी सही से असर करेगा आपकी बॉडी में, और साथ ही आप इसके साइड इफ़ेक्ट से भी बच सकेंगे। तो अब लेते हैं सिक्स question को। क्या tadalafil के फाइव एम जी के डोज से कम साइड इफ़ेक्ट होता है? तो इसका जवाब है हाँ, इसके हायर डोज के मुकाबले फाइव एम जी के लोअर डोज से कम साइड इफ़ेक्ट होता है या नहीं भी हो सकता है। वैसे एक बात का ध्यान रखें कि कोई भी डोज से साइड इफ़ेक्ट हो सकता है और किसी को नहीं भी हो सकता है। ये इस पर डिपेंड करता है कि आपकी बॉडी इस टैबलेट के साथ कैसे एडजस्ट कर रही है। अब लेते हैं सेवेंथ question को। मैंने सिल्डेनाफिल का फिफ्टी एम जी का टैबलेट लिया और कोई असर नहीं हुआ और मेरी उम्र 22 साल है। तो इसका जवाब है, ये अक्सर लोगों की शिकायत रहती है कि फिफ्टी एम जी टैबलेट का असर नहीं करता है। तो इसका दो कारण हो सकता है। पहले, या तो आपने इस टैबलेट को सही से नहीं लिया है, इसके तरीके को अच्छे से फॉलो नहीं किया है, या दूसरा कारण हो सकता है कि आपकी बॉडी इसके साथ टॉलरेट नहीं कर पा रही है, जिससे आपको असर नहीं हो रहा है। तो अगर आपको इसका 50 एम जी ही लेना है तो आप इसके 100 एम जी के डोज को हाफ करके ले सकते हैं, ये ज़रूर असर करती है। या आप इसके 100 एम जी का डोज ले सकते हैं, या आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ले सकते हैं। इसमें ऐसा भी हो सकता है कि आपकी बॉडी में कोई प्रॉब्लम हो जिससे टैबलेट का असर नहीं हो पा रहा हो। अगर आप पर 100 एम जी काम करती है, मतलब ये भी हो सकता है कि आपके लिए 50 एम जी सफिशिएंट नहीं है। तो या तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करके लीजिए या tadalafil का 5 से 10 एम जी का डोज ले सकते हैं। तो अब लेते हैं एट्थ question को। इनका question बड़ा होने के साथ साथ इनकी प्रॉब्लम भी बड़ी है। इनके हस्बैंड को डायबिटीज़ है और साथ में ये बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं, पेनक्रियाज भी इनका डैमेज है और साथ में पार्किंसन प्रॉब्लम भी है, रिलेशनशिप प्रॉब्लम है और साथ में रोज़ viagra लेते हैं। तो इसके जवाब में मैं एकदम क्लियर बता दूं, आपके हस्बैंड की लाइफ बहुत ज़्यादा शॉर्ट होने वाली है अगर उन्होंने ये सब बंद नहीं किया तो।
ऐसे प्रॉब्लम में उन्हें सबसे पहले viagra लेना अवॉइड करना चाहिए और साथ ही अच्छे से डॉक्टर से कंसल्ट करके सभी प्रॉब्लम का इलाज अच्छे से करवाना चाहिए ताकि उनकी लाइफ थोड़ी हेल्दी रहे और डायबिटीज़ कंट्रोल में रहे और इंसुलिन का इंजेक्शन रेगुलर लेते रहना चाहिए, तभी इनका डायबिटीज़ भी कंट्रोल में रहेगा। और स्मोकिंग और अल्कोहल पीना बिल्कुल भी बंद कर देना चाहिए। तो होपफुली आपके question का जवाब मिल गया होगा। इसी तरह question पूछते रहिए और अपने डाउट क्लियर कीजिए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आपके लिए और भी अच्छे अच्छे कंटेंट बनाने का। और हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को subscribe करके बेल आइकन के बटन को प्रेस करके All को सिलेक्ट करें ताकि हमारे आने वाले सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए, मैं उसके आंसर ज़रूर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.